लीजे सुनिये मुन्शी प्रेम चंद के लिए के कथा संग रहे मान सरूवर आठ की कहानी गरीब की हाए मेरी यानी समीर गोस्वामी की आवाज में मुन्शी राम सेवक भौयें चड़ाये हुए घर से निकले और बोले इस जीने से तुम मरना भला है मृत्यों को प्राया इस तरह के जितने निमंत्रन दिये जाते हैं यदि वो सब को सुईकार करती तो आज सारा संसार उजार दिखाई देता मुन्शी राम सेवक चांदपुर गाओं के एक बड़ी रईस थे रईसों के सभी गुन इन में भरबूर थे मान और चरित्र की दुरबलता उनके जीवन का आधार थी उनित्त मुनसिफी का चहरी के हाते में एक नीम के पेड़ के नीचे काघसों का बसता खोले एक टूटी सी चौकी पर बैठे दिखाई देते थे किसी ने कभी उन्हें किसी इजलास पर कानूनी बहस वा मुकदमे की पैरवी करते नहीं देखा परंतु उन्हें सब लोग मुखतार साहब कहकर पकारते थे चाहे तूफान आवे पानी बर से ओले गरे पर मुखतार साहब वहां से टस्स से मस न होते जब वो कचहरी चलते तो देहातियों के जुन्ड के जुन्ड उनके साथ हो लेते चारो ओर से उन पर विश्वास और आदर की दृष्टी पढ़ती सब में प्रिसिध था कि उनकी जीभ पर सरस्वती विराजती है इसे वकालत का हो या मुखतारी परन्तु ये केवल कुल मर्यादा की प्रतिष्ठा का पालन था कामदनी अधिक न होती थी चांदी के सिक्कों की तो चर्चा ही क्या कभी कभी तांबे के सिक्के भी निर्भे उनके पास आने में हिचकते थे मुशी जी की एक कानून दानी में कोई संदेह न था परन्तु पास के बखेड़े ने उन्हें विवश कर दिया था खेर जो हो उनका ये पेशा केवल प्रतिष्ठा पालन के निमित्त था नहीं तो उनके निर्वाह का मुख साधन आस पास की अनाथ पर खाने पीने में सुखी विधवाओं और भोले भाले किंतु धनी वृद्धों की श्रद्धा थी विधवाएं अपना रुपिया उनके हां अमानत रखती बुढ़े अपने कपूतों के डर से अपना धन उन्हें सौंप देते पर रुपिया एक बार उनकी मुठी में जाकर फिर निकलना भूल जाता था वो जरूरत पढ़ने पर कभी कभी कर्ज ले लेते थे भला बिना कर्ज लिये किसी का काम चल सकता है भोर की साधन के करार पर रुपिया लेते पर साधन कभी नहीं आती थी सारांश मुठी जी कर्ज लेकर देना नहीं सीखे थे ये उनकी कुल पर था थी ये सभी मामले बहुधा मुठी जी के सुख चैन में विखन डालते थे पानून और अदालत का तो उन्हें कोई डरना था इस मैदान में उनका सामना करना पानी में मगर से लड़ना था परन्तु जब कोई दुष्ट उन से भिड़ जाता उनकी इमानदारी पर संदेह करता और उनके मुँपर बुरा भला कहने पर उतारू हो जाता तब मुन्शी जी के हिर्दय पर बड़ी चोट लगती इस परकार की दुरगटनाए प्रायह होती रहती थी हर जगह ऐसे ओचे रहते हैं जिन्हें दूसरों को नीचे दिखाने में ही आनंदा आता है ऐसे ही लोगों का सहारा पाकर कभी कभी चोटे आदमी मुन्शी जी के मुह लग जाते थे नहीं तो एक कुझडन की इतनी मजाल नहीं थी कि उनके आंगन में जाकर उन्हें बुरा भला कहे मुन्शी जी उसके पुरा निकाहत थे बरसों तक उससे साग भाची ली थी यदि दाम न दिया तो कुझडन को संतोष करना चाहिए था दाम जल्दी वा देर से मिल ही जाता परन्तु वो मुह भट कुझडन दो ही बरसों में घबरा गई और उसने अपने आने पैसों के लिए एक प्रतिष्ठित आदमी का पानी उतार लिया जुझला कर मुंशी जी अपने कुम्रित्यू का कलेवा बनाने पर उतारू हो गए तो इसमें उसका कुछ दोश न था इसी गाउ में मुंगा नाम की एक विद्वा ब्रहमनी रहती थी उसका पती बर्मा की काली पल्टन में हवलदार था और लड़ाई में वही मारा किया सरकार की और से उसके अच्छे कामों के बदले मुंगा को पाँच सो रुपे मिले थे विद्वा इस्त्री जमाना नाजुक था बिचारी ने ये सब रुपे मुंशी राम से वक को सौप दिया और महीने महीने थोड़ा थोड़ा उसमें से मांग कर अपना निर्वाह करती रही मुंशी जी ने ये करतव कई वर्ष तक तो बड़ी इमानदारी के साथ पूरा किया पर जब बूरी होने पर भी मुंगा नहीं मरी और मुंशी जी को ये चिंता हुई कि शायद उसमें से आधी रकम भी स्वरग आत्रा के लिए नहीं छोड़ना चाहती तो एक दिन उन्होंने कहा मुंगा तुम्हें मरना है या नहीं या साफ साफ कह दो कि मैं ही अपने मरने की फिक्र करूँ उस दिन मुंगा की आखे खुली उसकी नींद टूटी बोली मेरा हिसाब कर दो हिसाब कचिट्था तयार था अमानत में अब एक कोड़ी बाकी ना थी मुंगा ने बड़ी कड़ाई से मुंशी जी का हाथ पकड़ लिया और कहा अभी मेरे धाई सो रुपे तुमने दबा रखे है मैं एक कोड़ी भी न छोड़ूंगी परन्तु अनाथों का करोध पटाखे की आवाज है जिससे बच्चे डर जाते हैं और असर कुछ नहीं होता अदालत में उसका जोर न था ना लिखा पढ़ी थी ना हिसाब किताब हाँ पंचायत से कुछ आसरा था पंचायत बैठी कई गाउं के लोग इकटे हुए मुंशी जी नियत और मामली के साफ थे सभा में खड़े होकर पंचों से कहा भाईयो आप सब लोग सत्त परायन और कुलीन है मैं आप सब साहबों का दास हूँ आप सब साहबों की उधारता और कृपा से दया और प्रेम से मेरा रोम रोम किर्टग है क्या आप लोग सोचते हैं कि मैं इस अनाथनी और विद्वा इस्त्री के रुपए खड़प कर गया हूँ पंचों नहीं एक स्वर से कहा नहीं नहीं आप से ऐसा नहीं हो सकता राम सेवे यदि आप सब सज्जनों का विचार हो कि मैंने रुपए दबा लिये तो मेरे लिए डूब मरने के सिवा और कोई उपाय नहीं मैं धनाध नहीं हूँ ना मुझे उदार होने का घमंड है पर अपनी कलम की किरपा से आप लोगों की किरपा से किसी कम होताज नहीं क्या मैं ऐसा ओचा हो जाऊंगा कि एक अनाथनी की रुपए पचालू पंचो ने एक स्वर से फिर कहा नहीं नहीं आप से ऐसा नहीं हो सकता मुझे देख कर टीका काढ़ा जाता है पंचो ने मुझे जी को छोड़ दिया पंचायत उठ गई मुंगा ने आह भर कर संतोश किया और मन में कहा अच्छा यहां ना लिया तो ना सही वहां कहा जाएगा अब कोई मुंगा का दुख सुनने वाला और सहायक न था दरिद्रता से जो कुछ दुख भूगने पड़ते हैं वो सब उसे जीलने पड़े वो शरीर से पुष्ट थी चाहती तो परिश्रम कर सकती थी पर जिस दिन पंचायत पूरी हुई उसी दिन से उसने काम करने की पसम खाली अब उसे राद दिन रुपए की रट लगी रहती उठते बैठते सोते जागते उसे केवल एक काम था और वो मुल्शी राम से वक का भला मनाना जोपड़े के दर्वाजी पर बैठी हुई राद दिन उन्हें सच्चे मन से असीसा करती बहुदह अपनी असीस के वाक्यों में ऐसे कविता के भाव और उपमाओं का व्यावार करती कि लोग सुनकर अचंबे में आ जाते दीरे दीरे मुंगा पगली हो चली नंगे सिर नंगे शरीर हाथ में एक कुलहडी लिये हुए सुनसान स्थानों में जा बैठती जोपड़े के बदले अब वो मरघट पर नदी के किनारे खंडहरों में घूमती दिखाई देती बिखरी हुई लटे लाल लालाखे पागलों सा चेहरा सूखे हुए हाथ पाउं उसका ये सरूप देखकर लोग डर जाते थे अब कोई उसे हसी में भी नहीं छेड़ता यदि वो कभी गाउं में निकलाती तो इस्त्रियां घरों के केवार बंद कर लेती पुरुश कत्रा कर इधर उधर से निकल जाते और बच्चे चीख मार कर भागते यदि कोई लड़का भागता ना था तो वो मुंशी राम सेवक का सुपुत्र राम गुलाम था बाप में जो कुछ कोर कसर रह गई थी वो बेटे में पूरी हो गई थी लड़कों का उसके मारे नाक में दम था गाउं के काने और लंगडे आदमी उसकी सूरत से चुछते थे और गालियां खाने में तो शायद सस्राल में आने वाले दामाद को भी इतना आनंद ना आता हो वो मुंगा के पीछे तालियां बजाता कुछ तो कुछ साथ लिए उस समय तक रहता जब तक वो बेचारी तंग आकर गाउं से निकलना जाती रुपया पैसा होश हवास खोकर उसे पगली की पदवी मिली और अब वो सचमुच पगली थी अकेली बैठी अपने आप घंटों बाते किया करती जिसमें राम सीवक के मास, हड़ी, चमड़े, आखे, कलेजा आदी को खाने मसलने, नोचने, खसोटनी की बड़ी उतकट इच्छा परकट की जाती थी और जब उसकी ये च्छा सीमा तक पहुँच जाती तो वो राम सीवक के घर की ओर मुह करके खुब चिला कर और डरावने शब्दों में हाक लगाती तेरा लहू पीऊंगी प्रायरात के सन्नाटे में ये गरच दी हुई आवाज सुनकर इस्तनिया चौंक पड़ती परंतीस आवाज से भयानक उसका ठठा कर हसना था मुन्शी जी के लहू पीने की कल्पित खुशी में वो जोर से हसा करती थी इस ठठाने से ऐसी आसुरिक उद्दंडता ऐसी पाश्विक उगरता टपकती थी की रात को सुनकर लोगों का खुण ठंडा हो जाता था मालू मुता मानो सैक्ड़ों उल्लू एक साथ हस रहे हैं मुन्शी राम सेवक बड़े होसले और कलेजे के आदमी थे ना उने दीवानी का डर था ना फौजदारी का परन्तु मुंगा के इन डरावने शब्दों को सुन वो भी सहम जाते हमें मनुष्य के न्याय का डर न हो परन्तु ईश्वर के न्याय का डर प्रतेक मनुष्य के मन में सभाव से रहता है मुंगा का भयानक, रात का घूमना, राम सेवक के मन में कभी कभी ऐसी ही भावना उत्पन्न कर देता उनसे अधिक उनकी इस्त्री के मन में, उनकी इस्त्री बड़ी चतुर थी वो इनको इन सब बातों में प्रायह सलाह दिया करती थी उन लोगों की भूल थी जो लोग कहते थे कि मुंशी जी की जीब पर सरस्वती विराचती है वो गुड़ तो उनकी इस्त्री को प्राप्ट था बोलने में वो इतनी ही तेज थी जितना मुंशी जी लिखने में थे और ये दोनों इस्त्री पुरुश प्राइह अपनी अवश दशा में सलाह करते कि अब क्या करना चाहिए आधी रात का समय था मुंशी जी नित्त नियम के अनसार अपनी चिंता दूर करने के लिए शराब के दो चार घूट पी कर सो गए थे यका यक मुंगा ने उनके दर्वाजे पर आकर जोर से हाक लगाई तेरा लहू पी ओंगी और खुब खिल खिला कर हसी मुंशी जी ये भयावना ठहा का सुनकर चौक पड़े डर के मारे पैर थर-थर कापने लगे कलेजा धक धक करने लगा दिल पर बहुत जोर डालकर उन्होंने दर्वाजा खोला जाकर नागिन को जगाया नागिन ने जुझला कर कहा क्या कहते हो मुंशी जी ने दबी आवाज से कहा उँ दर्वाजे पर आकर खड़ी है नागिन उठ बैठी क्या कहती है तुम्हारा सिर क्या दर्वाजे पर आगई हाँ आवाज नहीं सुनती हो नागिन मुंगा से नहीं परंतु उसके ध्यान से ड़ती थी तो भी उसे विश्वास था कि मैं बोलने मैं उसे जरूर नीचा दिखा सकती हूँ संभल कर बोली कहो तो मैं उससे दो दो बाते कर लू परंतु मुंशी जी ने मना किया दोनों आदमी पेर दबाई हुए डियोडी में गए और दर्वाजे से जाक कर देखा मुंगा की धुंदली मूरत धर्थी पर पड़ी थी और उसकी सांस तेजी से चलती सुनाई देती थी राम सेवक के लहू और मास की भूक में वो अपना लहू और मास सुखा चुकी थी एक बच्चा भी उसे गिरा सकता था परंतु से सारा गाँ थर थर कांपता हम जीते मनुशे से नहीं डरते पर मुर्दे से डरते हैं रात गुजरी दर्वाजा बंद था पर मुशी जी और नागिन ने बैट कर रात काटी मुँगा भीतर नहीं घुस सकती थी और उसकी आवाज को कौन रोक सकता था मुँगा से अधिक डरावनी उसकी आवाज थी भोर को मुशी जी बाहर निकले और मुगा से बोले यहां क्यों पड़ी है मुगा बोली तेरा लहू पियूंगी नागिन ने बल खाकर कहा तेरा मुँ जुलस दूंगी पर नागिन के विश्ण मुगा पर कुछ असर न किया उसने जोर से ठाहा का लगाया नागिन खिस्यानी सी हो गई हसी के सामने मुह बंद हो जाता है मुशी जी फिर बोले यहां से उठजा ना उठूंगी कब तक पड़ी रहेगी तेरा लहू पी कर जाऊंगी मुशी जी की प्रकर लेखनी का यहां कुछ जोर न चला और नागिन की आग भरी बातें यहां सर्द हो गई दोनों घर में जाकर सलाह करने लगे यह बला कैसे टलेगी इस आपती से कैसे चुटका रहोगा देवी आती है तो बकरे का खून पी कर चली जाती है पर यह डाइन मनुशी का खून पीने आई है वो खून जिसकी अगर एक बूंद भी कलम बनाने के समय निकल पड़ती थी तो अठवारों और महिनों सारे कुनबे को अफसोस रहता और यह घटना गाउं में घर घर पहल जाती थी क्या यही लहू पीकर मुंगा का सूखा शरीर हरा हो जाएगा गाउं से ये चर्चा फैल गई मुंगा मुंशी जी के दरौजे पर धरना दिये बैठी है मुंशी जी के अपमान में गाउंवालों को बड़ा मजा आता था देखते देखते सैक्रो आद्मियों के भीड लग गई इस दर्वाजे पर कभी कभी भीड लगी रहती थी ये भीड राम गुलाम को पसंद न थी मुंगा पर उसे ऐसा क्रोध हा रहा था कि अदि उसका बस चलता तो वो से कुए में ढखेल देता इस तरह का विचार उठते ही राम गुलाम के मन में गुदगुदी समा गई और वो बड़ी कठिंता से अपनी हसी रोक सका हाहा वो कुए में गिरती तो क्या मज़े की बात होती परन्तु ये चुड़यल यहां से टलती ही नहीं क्या करूँ मुन्शी जी के घर में एक गाय थी जिसे खली दाना और भूसा तो खुब खिलाया जाता पर वो सब उसकी हड्डियों में मिल जाता उसका धाचा पुष्ट होता जाता था राम गुलाम ने उसी गाय का गोबर एक हानी में घुला और सब का सब बेचारी मुंगा पर उडेल दिया उसके थोड़े बहुत छीटे दर्शकों पर भी डाल दिये बेचारी मुंगा लदफद हो गई और लोग भाग खड़े हुए कहने लगे ये मुंशी राम गुलाम का दर्वाजा है यहां इसी प्रकार का शिष्टाचार किया जाता है जल्द भाग चलो नहीं तो अब कि इससे बढ़कर खातिर की जाएगी इदर भीड का मुई उधर राम गुलाम घर में जाकर खूब हसा और तालिया बजाई दोपेहर हुई मुंगा ने कुछ नहीं खाया सांज हुई हजार कहने सुनने से भी उसने खाना नहीं खाया गाउं के चौधरी ने बड़ी खुशामत की यहां तक कि मुंशी जी ने हाथ तक जोड़े पर देवी प्रसंदना हुई निदान मुंशी जी उठकर भीतर चले गए वो कहते थे कि रूठने वाले को भूख आपे ही मना लिया करती है मुंगा ने ये रात भी बिना दाना पानी के काट दी लाला जी और लाला इन ने आज फिर जाग जाग कर भोर किये आज मुंगा की गरज और हसी बहुत कम सुनाई पड़ती थी घर वालोंने समझा भला ठली सवेरा होते ही जो दर्वाजा खोल कर देखा तो वो अचेत पड़ी थी मुह पर मख्या भिन भना रही थी और उसके प्राण पखेरू उड़ चुके थे वो इस दर्वाजे पर मरने ही आई थी जिसने उसके जीवन की जमा पूझी हर ली थी उसी को अपनी जान भी सौप दी अपने शरीर की मिट्टी तक उसकी भैट कर दी धन से मनुश्य को कितना प्रेम होता है धन अपनी जान से भी जादा प्यारा होता है विशेश कर बुढ़ापे में रिण चुकाने की दिन जयों जयों पास आती जाते हैं तेउंते उसका ब्याज बढ़ता जाता है ये कहना यहां वेर्थ है कि गाउं में इस घटना से कैसी हलचल मची और मुशी राम से वक कैसी अपमानित हुए चोटे चोटे से गाउं में ऐसी असाधरन घटना होने पर जितनी हलचल हो सकती उससे अधिकी ही हुई मुशी जी का अपमान जितना होना चाहिए था उससे बाल बराबर भी कमना हुआ उनका बचा खुचा पानी भी इस घटना से चला गया अब गाउं का चमार भी उनके हाथ का पानी पीने या उन्हें चूने का रवादार न था यदि किसी घर में कोई गाए खूटे पर मर जाती है तो वो आदमी महिनों दौर दौर भीख मांगता फिरता है ना नाई उसकी हजामत बनावे ना कहार उसका पानी भरे ना कोई उसे चूए ये गोहत्या का प्रयाश्चित ब्रमहत्या का दंड तो इससे भी कड़ा है और इन में अपमान भी बहुत है मूंगा ये जानती थी और इसी लिए इस दर्वाजे पर आकर मरी थी वो जानती थी कि मैं जीते जी जो कुछ नहीं कर सकती मर कर उससे बहुत कुछ कर सकती हूँ गोबर का उपला जब जलकर खाक ہو जाता है तब साथुसंत उसे माथे पर चढ़ाते हैं पत्थर का धेला आग में जलकर आग से अधिक तीखा और मारक हो जाता है इसलिए जो लोग उनसे प्राश्चित करवाना चाहते थे उनकी भारी भूल थी। इसकी भी कुछ परवाह नहीं। इसकी भी बरस दो अचकन और दो कुछ बनवाया करते थे। मुंशी राम सेवक और उनकी इस्त्री ने दिन भर तो योही कहकर अपने मन को समझाया। सांज होते ही उनकी तरकनाए शिथिल हो गई। अब उनके मन पर भै ने चढ़ाई की। जैसे जैसे रात बीती थी भै भी बढ़ता जाता था। बाहर का दर्वाजा भूल से खुला रह गया था। पर किसी की हम्मत न पढ़ती थी कि जाकर बंद तो करावे। निदान नागिन ने हाथ में दिया लिया। मुंशी जी ने कुलहाड़ा। राम गुपाल ने गणासा। इस ढंक से तीनों चौकते हिचकते दर्वाजे पर आए। यहां मुंशी जी ने बड़ी बहादरी से काम लिया। उन्होंने निदढ़क दर्वाजे से बाहर निकलने की कोशिश की। कापते हुए पर उची आवाज में नागिन से बोले। तुम वे अरत डरती हो। वो क्या है यहां बैठी है। पर उनकी प्यारी नागिन ने उन्हें अंदर खीच लिया और जुंजला कर बोली। तुमारा यही लड़क पन तो अच्छा नहीं। यह दंगल जीत करती नो आदमी रसोई के कमरे में आया और खाना पकने लगा। पर मूंगा उनकी आँखों में घुसी हुई थी। अपनी परचाई को देखकर मूंगा का भय होता था। अंधेरे कौनों में मूंगा बैठी मालूम होती थी। वही हड्डियों का ढाचा, वही बिखरे हुए बाल, वही पागल पन, वही डरावनी आखे। मूंगा का नक्षिक दिखाई देता था। इसी कोट्री में आटे डाल के कई मटके रखे हुए थे। वहीं कुछ पुराने चित्रे भी पड़े हुए थे। एक चुहे को भूख ने बेचैन किया। मटकों ने कभी अनाच की सूरत नहीं देखी थी, पर सारे गाउं में मशूर था कि इस घर के चुहे घजब के डाकू हैं। तो वो उन दानों की खोज में जो मटकों से कभी नहीं गिरे थे, रेंगता हुआ इस चित्रे के नीचे आ निकला। कपड़े में खड़कड़ा हट हुई। फैले हुए चित्रे मूंगा की पतली टांगे बन गई। नागिन देखकर जिज़की और चीख उठी। मुंशी जी बदहवास होकर दर्वाजे की और लपके, राम गुलाम दोड़कर इनकी टांगों से लिपट गया। चूह बाहर निकलाया। उसे देखकर इन लोगों के होश ठिकाने हुए। अब मुंशी जी साहस करके मटके की और चले। नागिन ने कहा, रहने भी दो, देख ली तुम्हारी मरदान की। मुंशी जी अपनी प्रिया नागिन के इस अनादा पर बहुत बिगड़े। क्या तुम समझती हु मैं डर गया। भला डर की क्या बात थी। बूंगा मर गई क्या वो बैठी है। मैं कल नहीं दर्वाजे के बाहर निकल गया था। तुम रोकती नहीं मैं नमाना। मुंशी जी के इस दलील ने नागिन को निरुत्तर कर दिया। कल दर्वाजे के बाहर निकल जाना या निकलने की कोशिश करना साधरन काम न था। जिसके साहस का ऐसा प्रमान मिल चुका है। उसे डर पोक कौन कह सकता है। ये नागिन की हट धर्मी थी। खाना खा कर तीनों आदमी सोने के कमरे में आये। परंतु मुंगा ने यहां भी पीछा न छोड़ा। बातें करते थे दिल को बहलाते थे। नागिन ने राजह हरदौल और रानी सारंधा की कहानिया कही। मुंशी जी ने फौजदारी के कई मुकदमों का हाल कह सुनाया। परंतु तो भी इनों पायों से भी मुंगा की मूरती उनकी आखों के सामने से न हटती थी। जरा भी खटखटा हट होते ही कि तीनों चौक पड़ते। इधर पत्तियों में संसना अठ हुई कि उधर तीनों के रॉंक्टे खड़े हो गए। रह रहकर एक धीमी आवाज धर दातों वाली मुंगा उनकी चाती पर बैठी हुई जान पड़ती थी। नागिन चीख उठी। बावली की तरह आंगन में भाग आई और यकायक धरती पर चित गिर पड़ी। सारा शरीर पसीने पसीने हो गया। उन्शी जी भी उसकी चीख सुनकर चौके पर डर के मारे आ आखे न खोली। भोर को अकबक बकने लगी। थोड़ी देर में ज़र हो आया। बदन लाल तवासा हो गया। सांज होते होते उसे सन्निपात हो गया और आधी रात के समय जब संसार में सन्नाटा चाया हुआ था। नागिन इस संसार से चल बसी। मुंगा के डर ने उसकी जान ली। जब तक मुंगा जीती रही वो नागिन की फुपकार से सदा डरती रही। पगली होने पर भी उसने कभी नागिन का सामना नहीं किया। पर अपनी जान देकर उसने आज नागिन की जान ली। भाय में बड़ी शक्ति है। मनुष्य हवा में एक गिरह भी नहीं लगा सकता पर इसने हवा में एक संसार रच डाला है। रात बीट गई। दिन चड़ता आता था पर गाउं का कोई आदमी नागिन की लाश उठाने को आता न दिखाई दिया। मुंशी जी घर घर घुमें पर कोई न निकला। भला हत्यारी की दर्वाजे पर कौन जाए। हत्यारी की लाश कौन उठावे। इस समय मुंशी जी का रोब दाब उनकी प्रबल लेखनी का भाय और उनकी गानूनी प्रतिभा एक भी काम न आई। चारो ओर से हार कर मुंशी जी फिर अपने घर आए। यहां उन्हें अंधकार ही अंधकार दीखता था। दर्वाजे त प्रतिती थी वही जानते थे। उसका अनमान करना कठिन है। घर में लाश पड़ी हुई ना कोई आगे ना पीछे। दूसरा बयाहत तो हो सकता था। अभी इसी फागुन में तो पचासमा लगा है। पर ऐसी सुयोग और मीठी बोले वाली स्तरी कहां मिलेगी। अफसूस अब तगादा करने वालों से बहस कौन करेगा। कौन उन्हें निरुत्तर करेगा। लेंदेन का हिसाब किताब कौन इतनी खुबी से करेगा। किसकी कड़ी आवाज तीर की तरह तगादेदारों की च्छाती में चुभेगी। ये नुकसान अपूरा नहीं हो सकता। दूस अज़ती से मुंगा की लाश भी नहीं उठी थी। मुंगा ने नागिन की जान लेकर भी मुंशी जी का पिंड न चोड़ा। उनके मन में हर घड़ी मुंगा की मूर्ती विराजमान रहती थी। कहीं रहते उनका ध्यान इसी और रहा करता था। यदि दिल बहलाओ का कोई पाय होता है तो शायद वो इतनी बेचैन नहोते पर गाउं का एक पुतला भी उनके दर्वाजी की ओर न जागता था। बिचारे अपने हाथों पानी भरते आप यही बरतंद होते। सोच और क्रोध चिंता और भै इतने शत्रों के सामने एक दिमाग कब तक ठहर सकता पर्च हो जाता था। अकेलिक कैदी की तरह उनके दस बार है दिन तो ज्यों त्यों करकटे। चौदह हमें दिन मुन्शी जी ने कपड़े बदली और बोरी अबस्ता लिये हुए कचेहरी चले। आज उनका चेहरा कुछ खिला हुआ था। जाते ही मेरे मुवक्किल मुझे घेर लेंगे, मेरी मातम पुर्सी करेंगे, मैं आसुओं की दो चार बूने गिरा दूँगा, फिर बे नामों, रहन नामों और सुले नामों की भरमार हो जाएगी, मुठ़्ी गरम होगी, शाम को जर्ण नशे पानी का रंग जम जाएगा, जिसके छूटे जाने से जी और भी उचाट रहा था, इनी विचारों में मगन मुठ़्ी जी का चहरी पहुँचे, पर वहां रहन नामों की भरमार हो और बे नामों की बाढ़ हो और मुध्किलों की चहल पहल की बदले, निराशा की रेतीली भूमी नजर आई, बसता खोले घंटों बैठे रहे पर कोई न आड़ी रमजान, जिसकी मुठ़्ी जी हसी उड़ाते थे और जिसे शुद्ध लिखना भी ना आता था, आज गोपियों में कनहिया बना हुआ था, बहरे भाग, मुध्क के लियों मुध़् फेरे चले जाते हैं मानो किसी की जान पहचान ही नहीं, दिन भर का चहरी की खाक चानने के बाद मुध्शी जी घर चले, निराशा और चिंता में डूबे हुए जियों जियों घर के निकट आते थे, मुंगा का चित्र सामने आता जाता था, यहां तक कि जब घर का द्वार खोला और दो कुत्ते, जिने राम गुलाम ने बंद कर रखा था, जपट कर बाह उनको अवश्य दुखित करते हैं, पर यह हवा के हलके जोंके हैं, और भै प्रिचंड आंधी है, मुंशी जी पर इसके बाद क्या भीती मालूम नहीं, कई दिनों तक लोगों ने उन्हें कचहरी जाते और वहां से मुर्जाय हुए लोड़ते देखा, कचहरी जाना उनका क अर्यद्यपी वहां मुवक्किलों का अकाल था, तो भी तगादे वालों से गला छुडाने और उनको भरूसा दिलाने के लिए अब यही एक लटकर रह किया था, इसके बाद कई महीने तक देखना पड़े, बद्रिनाथ चले गए, एक दिन गाओं में एक साधू आया, इस रात को मुशी राम सीवक के घर से धुआ उठा, फिर आग की ज्वाला दीखने लगी और आग भड़ा गुठी, गाओं के सेक्ड़ों आदमी दोड़े, आग बुजाने के लिए नहीं, तमाशा देखने के लिए, एक गरीब की हाय में कितना प्रभाव है, राम गुलाम मुशी जी के गायब हो जाने पर अपने मामा के हाँ चला गया और वहां कुछ दिनो रहा, पर वहां उसकी चाल ढाल किसी को पसंद ना आए, एक दिन उसने किसी के खेत में मूली नौची, उसने दो चार धौल लगाए, उस पर वो इसकदर बिगड़ा कि जब उसके चने घ खलिहान में आए, तो उसने आख लगा दी, सारा का सारा खलिहान जलकर खाक हो गया, हजार रुपेयों का नुकसान हुआ, पुलिस ने तहकी कायत की, राम गुलाम पकड़ा गया, इस अपराद में वो चुनार के रिफार्मेटरी स्कूल में मौजूद है, अभी आप सुन में